नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अनुष्का राय और आप देख रहे हैं Nation Bharat News. शामली के बुटराड़ा गांव में पटाखा फैक्ट्री में सोमवार दोपहर को भीषण विस्फोट हो गया। हादसे में कई मजदूरों की मौत होने की सूचना है। बता दें कि उत्तर प्रदेश के शामली में बुटराड़ा गांव स्थित पटाखा फैक्ट्री में सोमवार दोपहर को भीषण विस्फोट हुआ। हादसे में कई मजदूर घायल हुए। घटना की जानकारी लगते ही पुलिस मौके पर पहुंची और जांच पड़ताल कर राहत बचाव कार्य शुरू कराया। बताया गया कि विस्फोट इतना जबरदस्त था कि काम कर रहे कई मजदूरों के शरीर के चीथड़े तक उड़ गए हैं। जानकारी के अनुसार बुटराड़ा गांव में आज एक पटाखा फैक्ट्री में धमाके के साथ विस्फोट हो गया। भीषण विस्फोट होने से आसपास के क्षेत्र भी दहल गया। लोग तुरंत मौके की ओर दौड़े और जानकारी ली। ग्रामीणों ने पुलिस को विस्फोट की सूचना दी। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर हादसे की जानकारी ली है। हादसे में कई मजदूरों की जान चली गई है। हादसा कितना जबरदस्त था, इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि कई मजदूरों के शरीर के चीथड़े उड़कर दूर जाकर गिरे। बताया गया कि बुटराड़ा गांव निवासी रिजवान के पास फुलझड़ी बनाने का लाइसेंस है। इसी लाइसेंस की आड़ में वह अवैध रूप से अन्य पटाखे बनाने का काम करता था। सोमवार दोपहर करीब एक बजे उसकी फैक्ट्री में कई मजदूर पटाखा बनाने में जुटे हुए थे, तभी अचानक भीषण विस्फोट हो गया। आसपास के इलाकों में भी विस्फोट की आवाज सुनाई दी। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची तो फैक्ट्री में मलबा और पटाखे बिखरे पड़े थे। कई मजदूर घायल अवस्था में पड़े थे, जिन्हें अस्पताल भिजवाया गया। मरने वाले कितने हैं, अभी इसकी पुष्टि नहीं हो सकी है। पुलिस ने राहत बचाव कार्य शुरू करा दिया है। पुलिस ने मजदूरों के शव मलबे में दबे होने की आशंका जताई है, जिनकी तलाशी की जा रही है। विस्फोट इतना भीषण था कि धमाके से फैक्ट्री के आसपास के क्षेत्र में स्थित मकानों में भी दरारें आ गईं। वहीं मृतकों के परिजनों को भी पुलिस ने सूचित कर दिया है। फैक्ट्री में अचानक विस्फोट की सूचना मिलते ही मजदूरों के परिजनों में कोहराम मच गया है। वे मौके पर दौड़ पड़े। तमाम महत्वपूर्ण खबरें देखने के लिए बने रहिए Nation Bharat के साथ।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई खबर छूट न पाए।